दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम Newsmanthan के साथ मैं Urmilesh. Newsmanthan के आज के एपिसोड में हम बात करेंगे दिल्ली की बाढ़, टमाटर और चाँद। हम सब जानते हैं, आप सबने पढ़ा होगा कि दिल्ली का एक हिस्सा बाढ़ से डूबा हुआ है। यमुना का पानी रिंग रोड से लेकर के कई हलके दिल्ली के हैं, यहाँ तक कि लाल किला का, आईटीओ का, इन तमाम इलाकों में पानी घुस गया है। लोग तबाह हैं, लोग बेहाल हैं, लेकिन जो शहर के बड़े हिस्से के लोग हैं, जो अमीर लोग हैं, जहाँ बड़े राजनेता रहते हैं, बड़े अफसरान रहते हैं, वहाँ कोई समस्या नहीं है। ज़्यादा समस्या आम लोगों की दिल्ली को है, साधारण लोगों की दिल्ली को है, या जिनको रोज स्कूटर से, मोटरसाइकिल से, बस से या गाड़ी से ट्रैवल करना पड़ता है नौकरी के लिए, अपने छोटे-मोटे व्यवसाय के लिए, उनके लिए। यमुना का पानी इतना बढ़ गया, इतना बढ़ गया कि लोगों को 1978 की दिल्ली की बाढ़ याद आ गई। और 1978 से भी ज़्यादा लोगों का, लोगों का कहना है कि ये उससे भी ज़्यादा हालात खराब हुए हैं, क्योंकि पानी का जो स्तर है काफ़ी बढ़ गया है। अब इसके लिए हथनी कुंड जो बराज है, लोग कहते हैं, खासकर दिल्ली की सरकार कह रही है कि उसका रोल है, वहाँ से पानी इतना ज़्यादा छोड़ दिया गया दिल्ली की ओर कि उससे दिल्ली में बाढ़ आ गई। तो क्या पानी नहीं छोड़ा जाना चाहिए था? क्या ज़्यादा कंट्रोल और कर लेना चाहिए था पानी का? इस पर हरियाणा और दिल्ली की सरकारों के मुख्यमंत्रियों के बीच में आपस में गुत्थम गुत्थी, यानी बयानों की गुत्थम गुत्थी। वो कह रहे हैं कि इससे हरियाणा डूब जाता, तबाह हो जाता। इधर कह रहे हैं अरविंद केजरीवाल कि हमारी दिल्ली डूब गई। लेकिन सवाल इस बात का है, जो आमतौर पे आम आदमी पार्टी के जो नेता हैं वो ये कह रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के लिए जो पानी छोड़ा जाता था वो पानी छोड़ा ही नहीं गया। हालाँकि सहारनपुर से लेकर के और बागपत तक अनेक इलाके उत्तर प्रदेश के भी डूबे हैं, ऐसा नहीं है कि पानी वहां नहीं गया है। यहां तक कि नोएडा, ग्रेटर नोएडा, उस इलाके में भी पानी घुसा है। खासकर नोएडा के कुछ सेक्टर प्रभावित हैं। पीने के पानी का भी संकट पैदा हो गया है और यह संकट सिर्फ दिल्ली वालों के लिए नहीं है। एनसीआर, गाजियाबाद, नोएडा, ग्रेटर नोएडा जितने इलाके हैं, पीने का पानी यानी गंगा वाटर की सप्लाई जो अलग-अलग ट्रीटमेंट प्लांट से होती थी वो बंद की जा चुकी है और बोरवेल का पानी सप्लाई किया जा रहा है जिसकी क्वालिटी बेहद खराब है। तो ले देकर दिल्ली में एक गहरा संकट बाढ़ ने पैदा कर दिया है। सवाल यह है कि क्या यमुना में इतना पानी आने के बाद भी दिल्ली को बाढ़ से बचाया जा सकता था, या पानी निकल जाता, इसका प्रवाह जो था वो वाकई कहीं ना कहीं रोका जा रहा है, कहीं ना कहीं अवरुद्ध हो रहा है, जिसकी वजह से बाढ़ ज्यादा आई है। ये एक बड़ा सवाल है और इस पर जो एक्सपर्ट्स हैं वो लगातार ये चेतावनी देते रहे हैं कि दिल्ली में अतिक्रमण जो हो रहा है वो आम आदमी जितना कर रहा है उससे ज्यादा खास लोगों के खास फैसलों से हो रहा है। यमुना की पेटी में क्या-क्या बना है उस पर एक छोटा सा मैं आपको कुछ उदाहरण में दे देता हूं। अक्षरधाम मंदिर, अक्षरधाम मंदिर किन लोगों के राजकाज में बना ये सभी जानते हैं। अक्षरधाम मंदिर की जो जमीन है उसको लेकर कितना बड़ा विवाद चला। अगर किसी साधारण व्यक्ति ने उस इलाके में मकान बनाना चाहा होता या वहां पर झुग्गी झोपड़ियां खड़ा करना चाहा होता तो तत्काल उसको हटा दिया गया होता इंक्रोचमेंट ड्राइव के तहत कि भाई इंक्रोचमेंट खत्म करना है। लेकिन भारत सरकार ने स्वयं फैसला किया और कराया, तो एक अवैध फैसला वैध ढंग से किया गया। और दोस्तों हमको आज तक याद है, मैं स्वयं उस समय पार्लियामेंट हाउस में एक रिपोर्टर की तरह मौजूद था। जब यह मुद्दा उठा तो तत्कालीन सरकार के वरिष्ठ मंत्रियों ने बचाव किया कि यहां ऐसा होना चाहिए, और जो फाइल मूव हुई थी गवर्नमेंट की उसमें अक्षरधाम मंदिर के निर्माण के लिए तमाम जुगत, तमाम तर्क और दलीलें दी गईं। तो एक तरफ यमुना की पेटी में एक विशाल कॉम्प्लेक्स आज खड़ा है जो एक्सपर्ट्स की राय के विरुद्ध है, यमुना की धारा को रोकता है, उसके लिए बीच में तटबंध बनाया गया है। और दोस्तों बगल में कॉमनवेल्थ गेम्स के लिए एक विशाल रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स है। अगर आप उस एरिया से गुजरते हो तो आपने देखा होगा कि सड़क जहां बनी है उसके कुछ ही दूरी पर एक विशाल तटबंध है। इसीलिए यमुना की पेटी में बने कॉमनवेल्थ गेम्स के कॉम्प्लेक्स में कोई पानी नहीं आ सकता। पानी नहीं आया है, शहर में पानी आ गया है, रिंग रोड पर पानी आ गया है, बसें रुक गई हैं, कारें रुक गई हैं, गाड़ियां रुक गई हैं, साइकिल, रिक्शा, ऑटो सब रुक गया है। कई जगह बहुत बुरी स्थिति है, ये बात सही है। लेकिन कॉमनवेल्थ गेम्स के जो विलेज में रहने वाले लोग हैं, अमीर लोग, काफ़ी काफ़ी मोटी रकम के साथ वो मकान अलॉट हुए लोगों को बाद के दिनों में जब गेम्स खत्म हो गए और अक्षरधाम दोनों कॉम्प्लेक्स की तरफ़ पानी नहीं गया है। दोस्तों, सिर्फ़ यही नहीं, इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम वह भी बना। इसके अलावा दिल्ली सचिवालय जो बना है, जिस पर दिल्ली सरकार बैठी है, उसके बारे में भी एक्सपर्ट ओपिनियन थी कि ये नहीं बनना चाहिए था, लेकिन बना। 22 किलोमीटर का जो स्ट्रेच है दिल्ली में, उसमें 25 पुल का बनना अपने आप में एक सवाल खड़ा करने वाली बात है। अब ये ज़रूर है कि जो हैवी ट्रैफ़िक है दिल्ली में, उसके लिए फिर क्या किया जाए, तो ये एक सवाल ये है। इसके अलावा दोस्तों बहुत सारे जो कारण हैं, यमुना में सिल्ट का जो डिपोजिशन है उसके लिए काम ठीक से नहीं किया गया। यमुना के ऊपरी हिस्से में अनेक डैम बने हुए हैं। शहर के अंदर नाले और नालियों का भरा होना, उनका नियमित रूप से साफ न किया जाना, जितने नाले हैं, जितनी नालियाँ हैं, उनकी सफ़ाई का न होना, ये सब बड़े बड़े कारण हैं। तो दिल्ली में सड़कों का निर्माण तो जबरदस्त ढंग से हुआ है, दिल्ली में बड़े बड़े फ्लाईओवर तो जरूर बने हैं, दिल्ली में मेट्रो बन गई, दिल्ली में सब कुछ हो गया, लेकिन दिल्ली में बाढ़ के समय नियंत्रण उसका कैसा करना है, इसके बारे में कोई साइंटिफिक सोच के जरिए एग्जीक्यूट करना, प्लानिंग को, योजनाओं को एग्जीक्यूट करना, ये काम बिल्कुल नहीं हुआ। और दोस्तों दूसरी जो हमारी कहानी है वो है चाँद की। हमारा जो Chandrayaan 3 है स्पेस क्राफ्ट, वो बहुत तेजी से चंद्रमा की तरह यानी चाँद की तरफ तेजी से मुखातिब, बहुत तेजी से जा रहा है। और शुक्रवार को ये प्रक्षेपित किया गया आंध्र प्रदेश के हरिकोटा से। 23 अगस्त को ये चाँद की सतह पर उतरेगा, जो वैज्ञानिकों की योजना है और जिस ढंग से इसका प्रक्षेपण हुआ है। जो हरिकोटा जहां पर सतीश धवन स्पेस सेंटर है, वहां से प्रक्षेपित प्रक्षेपित किए जाने के बाद मिशन के जो निदेशक एस मोहन कुमार साहब हैं, उन्होंने कहा कि हमारी हमारा मिशन सफलता की तरफ अग्रसर है। और दोस्तों इसी बीच में फ्रांस में हमारे प्रधानमंत्री थे, उन्होंने वो फ्रांस, आप जानते हैं कि अभी हमारे प्रधानमंत्री फ्रांस गए थे, वहाँ से अबू धाबी होते हुए वो दिल्ली आएंगे। तो फ्रांस में प्रधानमंत्री ने वहाँ से बधाई संदेश दिया और इस चंद्रयान के लिए दुनिया के बहुत सारे देशों में भी भारत की इस कामयाबी को, खासकर अगर Chandrayaan 3 सफलता के साथ चंद्रमा पर उतरता है तो बहुत सारी नई जानकारियां मिलेंगी, क्योंकि जिस इलाके में, चंद्रमा के जिस क्षेत्र में ये इसके उतारे जाने की योजना है, वहाँ काफ़ी वो डिफ़िकल्ट एरिया माना जाता है और वहाँ से कई नई चीज़ें मिलेंगी, खासकर पानी के बारे में, बर्फ़ के बारे में, ये चीज़ें खोजी जा सकेंगी, ऐसा वैज्ञानिकों का दावा है या उनकी उनकी परिकल्पना है, उनकी योजना है। अब सवाल यह है कि भारत का जो स्पेस प्रोग्राम है वो कोई आज का नहीं है। ये जो कामयाबी आज की है ये एक सिलसिला है, एक कंटिन्यूटी में है। 1962 में भारत का जो स्पेस का जो प्रोजेक्ट है वो लॉन्च किया गया था। इसमें तमाम तरह के प्रयोग होते रहे हैं और आज वैज्ञानिकों के बल पर हम अपने मुल्क को तमाम परेशानियों, तमाम चुनौतियों के बावजूद हमने यहाँ तक हासिल किया है। ये वैज्ञानिकों की बहुत बड़ी कामयाबी है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन दोस्तों, हमें इस बात का आ, हम जो अपनी बात कहना चाहते हैं कि अब बहुत सारे लोग जो चाहे दुनिया के दूसरे हलकों में भारतीय हों या अपने यहाँ हों, अब वो बाकायदे कह रहे हैं कि चंद्रमा पर भी हम कॉलोनियाँ बनाएँगे और वो दिन दूर नहीं जब भारत इतनी प्रगति कर लेगा कि उसकी कॉलोनियाँ, उसकी जो बस्तियाँ हैं, उसके जो नागरिक हैं वो चंद्रमा पर रहेंगे। अभी से कल्पना के तमाम तीर छोड़े जा रहे हैं, उड़ान उड़ रहे हैं लोग कि वाह, हम बहुत सारे लोग जिनके पास भारत में न जाने हर शहर में कईयों के पास मकान है और हर शहर में नहीं तो कम से कम तीन चार शहरों में जिनके पास मकान है, जब छापे उन पर पड़ते हैं तो खबर आती है कि देश के इतने शहरों में छापेमारी हुई। तो अब एक चंद्रमा पर भी होगा। अब पता नहीं चंद्रमा पर ईडी और आई IT और या, या आई मीन और सीबीआई का क्या हो, रोल होगा, वहाँ छापेमारी हो सकेगी कि नहीं अमीरों की, क्योंकि सुना है कि बुकिंग जो होगी वो अरबों की होगी, पता नहीं कितना खर्च होगा, नोबडी नोज। लेकिन ये जो कहा जा रहा है कि चंद्रमा पर कॉलोनियां बनाएँगे, तो मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है कि एक बनी बनाई कॉलोनी जो है, बनी बनाई जो बस्तियां हैं अपने दिल्ली की, इस बाढ़ में बेहाल हो गई, पानी नहीं मिल रहा है लोगों को, टैंकर नहीं जा पा रहे हैं, लोग बिस्लेरी का पानी खरीद कर पी रहे हैं। और बिस्लेरी के भी जो बड़े-बड़े जो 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 वेंडर्स है वो जो ट्रक से या छोटे ट्रकों से या ऑटो से, टेंपो से जो भेजते रहे पानी घर घर, वो भी नहीं जा पा रहा है। अनेक लोगों के सामने वाकई पीने के पानी का संकट है, जबकि दुनिया के कई ऐसे मुल्क हैं जहाँ बाढ़ इससे भी ज़्यादा आती है, पानी इससे भी ज़्यादा होता है, बरसात इससे भी ज़्यादा होती है, लेकिन उनका बेहतर नियोजन है, बेहतर प्लानिंग है, बेहतर प्रबंधन है, इसके बल पर वो चीज़ों को बेहतर बना लेते हैं। हमारे यहाँ पोल्यूशन इतना ज़्यादा है, हमारे यहाँ और सारी इतनी परेशानियाँ हैं, जिस तरह के कंस्ट्रक्शन है उसकी अपनी समस्याएँ हैं, लेकिन हम सपना देख रहे हैं कि चाँद पर हम कॉलोनी बनाएँगे। तो भाई चाँद पर बनाएँगे, अभी तो चाँद हमारी कल्पनाओं में था, हमारी कविताओं में था, हमारे श्लोकों में था, हमारी दंत कथाओं में था, लेकिन अब अगर चाँद पर कभी आप पहुँच गए और कॉलोनी बननी शुरू हो गई तो उन बस्तियों का क्या हाल होगा? कहीं कुछ हो गया वहाँ तो क्या उसका होगा? तो ये मुझे लगा कि ये चाँद की जो कहानी है जिस पर हम इतना गर्व कर रहे हैं, उसके पहले हमें अपनी बनी बनाई कॉलोनियों पर सोचने की ज़रूरत है, अपने लोगों के बारे में सोचने की ज़रूरत है, आम नागरिक के जीवन के बारे में सोचने की ज़रूरत है। चाँद एक सुंदर सपना है, एक सुंदर कल्पना है, लेकिन चाँद पर जितना हम ध्यान दे रहे हैं कि हमें चाँद पर पहुँच जाना है, अरे भाई अभी तो बहुत कुछ आपको अचीव करना है इसी धरती पर। आप वो अगर अचीव कर लेते तो चाँद एक हसीन सपना है, बहुत सुंदर है, साइंटिफिक ढंग से अगर काम हो तो और अच्छी बात है, लेकिन एक साइंटिफिक एडवेंचर भी ये है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि साइंस में रिसर्च का काम ना हो, खासकर स्पेस साइंस में, लेकिन ये एक साइंटिफिक एडवेंचर एक तरफ और दूसरी तरफ इस महादेश के इतनी बड़ी आबादी की अपनी समस्याएं, उन पर भी तो ध्यान देने की जरूरत है। अब पता चला कि जहां पर ये प्रक्षेपण हुआ है वहां एचईसी के बहुत सारे जो कर्मचारी हैं उनको कई महीनों से सैलरी नहीं मिली है, जिन्होंने लॉन्चिंग पैड वहां बनाया हरिकोटा में। ये भी एक कहानी आ रही है अखबारों में भी, मैगजीनों में भी, वेबसाइटों पर भी। तो अजीब अजीब समस्याओं से घिरे हुए इस देश में ये थी हमारी दूसरी स्टोरी। और हमारी बिल्कुल आखिरी स्टोरी है टमाटर। तीस रुपए किलो, चालीस रुपए किलो बहुत अच्छी क्वालिटी का टमाटर मिल जाया करता था। आज टमाटर दो सौ, दो सौ रुपए केजी, और जो अमीर लोगों के इलाके हैं वहां शायद ढाई सौ रुपए, तीन सौ रुपए भी हो गया हो तो कोई आश्चर्य नहीं। लेकिन टमाटर सौ से लेकर के दो सौ के बीच में लगातार झूल रहा है। और स्थिति यह है कि केंद्र सरकार ने कल से, केंद्र सरकार की एजेंसियों ने शुक्रवार से नब्बे रुपए किलो टमाटर कुछ एक हलकों में बेचना शुरू किया है। अब मेरा यह कहना है कि आप बेच रहे हैं तो पूरे देश में क्यों नहीं इस तरह का कर सकते? आपके हाथ में सारी एजेंसियाँ हैं, आपके हाथ में बाजार का नियंत्रण है, आपके हाथ में कानून का डंडा है, आखिर पूरे देश में ऐसा क्यों नहीं हो रहा है? अब मैं चूंकि इन मसलों का जानकार नहीं हूं कि आखिर सरकार क्यों नियंत्रित नहीं कर पा रही है और क्यों दा, दाम उतना उछल रहा है। हमने इस बारे में एक कृषि उत्पादों के मामले में कृषि क्षेत्र के एक बड़े जानकार विशेषज्ञ वरिष्ठ पत्रकार हरवीर सिंह से बात की और हरवीर सिंह से मैंने जो बातें की दोस्तों वो आपके सामने है। हरवीर जी, आप ये बताएँ कि जो टमाटर के दाम दो सौ रुपए हो गए, आखिर इसकी क्या वजह है? अभी कुछ ही समय पहले, कुछ महीनों पहले हमने अपने देश में देखा कि किसान टमाटर सड़क पर कभी फेंकते हैं, कभी कुछ करते हैं। बीस रुपए किलो से लेकर चालीस रुपए किलो टमाटर लोग खरीद रहे थे। अचानक ये दो सौ रुपए प्रति किलो होने का राज क्या है?
देखिए, टमाटर के जो दाम बढ़े हैं और 200 रुपया प्रति किलो को पार कर गए हैं, उसके पीछे जाहिर सी बात है कि जो भारी बारिश और बाढ़ एक वजह है, लेकिन इसके मूल में जो वजह है वो दाम ही है।
दाम का ज़रूरत से ज़्यादा कम होना लोगों की जेब पर भारी पड़ गया। मैं इसलिए इसको कंट्रास्ट कर रहा हूँ कि जब टमाटर की फसल आई उस वक्त अगर हम देखें कि अप्रैल, मई, जून के शुरू हिस्से तक टमाटर की कीमतों में भारी कमी आई और किसानों को टमाटर के दाम दो से चार या पाँच रुपए किलो मिल रहे थे। जाहिर सी बात है, टमाटर का उत्पादन एक महँगा सौदा है किसानों के लिए और एक हेक्टेयर पर करीब डेढ़ लाख रुपए तक की लागत आ जाती है। उसकी तुड़ाई अपने आप में महँगी है और किसानों को लग रहा था कि टमाटर का तोड़ना उनको जो कमाई हो रही है उससे महँगा पड़ रहा है। इसलिए जो महाराष्ट्र, कर्नाटक का कुछ हिस्सा और इवन यूपी और झारखंड में वहाँ यह हुआ कि दो तीन तुड़ाई के बाद किसानों ने टमाटर की तुड़ाई ही बंद कर दी और उस फसल को खेत में ही छोड़ दिया। जाहिर सी बात है, इसके चलते जो सप्लाई थी उसमें कमी हो गई और आप देखिए कि टमाटर के दाम बढ़ना शुरू हो गए और इसके चलते जो बिचौलिए थे उन्होंने भरपूर फायदा उठाया और अचानक आप देखेंगे कि एक सप्ताह के भीतर टमाटर सत्तर, अस्सी, सौ को पार करके उसके बाद दो सौ रुपये को पार कर गया उसके एक हफ्ते के अंदर। तो जाहिर सी बात है इसमें जहाँ पहले सप्लाई का बाधित होना या सप्लाई में कमी आना मुख्य वजह है, उसके बाद बिचौलियों का इसका भरपूर फायदा उठाना सबसे बड़ी वजह है। हमें ये समझना चाहिए कि ये मौसम टमाटर की फसल का सामान्य मौसम नहीं है। कुछ पहाड़ी इलाकों में इस वक्त टमाटर पैदा होता है, कर्नाटक वगैरह में पैदा होता है, लेकिन वहाँ पर बारिश की स्थिति अच्छी नहीं है, इसलिए वहाँ भी फसल प्रभावित हुई है। ये मुख्य वजह मैं मानता हूँ कि दाम बढ़ने की।
जी हरवीर जी, मेरा दूसरा सवाल यह है कि कि जो इतनी महँगाई टमाटर के दाम में आई है, क्या उसका लाभ किसानों को भी मिल रहा है? ये जो इतनी महँगी कीमत, इतनी ज्यादा कीमत जो बढ़ी है टमाटर की, उसका फायदा क्या किसानों तक पहुँच रहा है या नहीं पहुँच रहा है? अगर नहीं पहुँच रहा है तो क्यों?
और ये देखिए, जाहिर सी बात है कि फसल के दाम बढ़ते हैं तो उसका फायदे का पहला हकदार तो किसान है, लेकिन हकीकत में ऐसा नहीं है। कुछ इलाकों में जो अभी जहां दाम बढ़ने के बाद फसल थोड़ी बची है या फसल आ रही है ऑफ सीजन की, वहाँ जरूर किसानों को साठ, सत्तर, अस्सी रुपए किलो तक दाम मिले हैं, लेकिन वो क्वांटिटी बहुत छोटी है। मैं ये कहूँ उसमें हो सकता है हिमाचल के कुछ किसानों को कुछ फायदा हो, लेकिन जिस तरीके की बारिशें पहाड़ी इलाकों में हो रही है वहाँ पर मूवमेंट बाधित है, तो इसका कोई उस तरीके का फायदा जिस तरह आपको दूध में किसान को मिलता है या दूसरी फसलों में बड़े पैमाने पर मिलता है, टमाटर के किसानों को उस तरीके का फायदा इस बढ़ी हुई कीमत का मिल रहा है उस अनुपात में मुझे नहीं लगता। और एक और फैक्टर है कि अगर कहीं कुछ फसल बची है, आंध्रा में कुछ फसल है, और जैसे मैंने जिक्र किया कि कर्नाटक का जो कोलार का इलाका है वहाँ पर इन दिनों कुछ फसल आती है, लेकिन उसकी एक वजह यह है कि इस बार वहाँ बारिश कम हो रही है, वहाँ भी टमाटर कम है। तो थोड़ा बहुत फायदा है आंशिक रूप से, लेकिन जो कोल्ड स्टोरेजेस में है, जो व्यापारियों के पास है और जो अभी भी किसान को जो दाम कुछ चुनिंदा जगहों पर जहां थोड़ी आपूर्ति हो रही है उनको मिल रहा है, उसके मुकाबले उपभोक्ता जो दाम चुका रहा है वो कई गुना ज़्यादा दाम चुका रहा है। इसलिए ये बड़ा फायदा इसका बिचौलिया और आड़ती और व्यापारी उसका फायदा लेकर के जा रहा है।
तो दोस्तों, आपने एक कृषि मामलों के जानकार व्यक्ति, देश के जाने माने पत्रकार कृषि क्षेत्र के, उनकी राय सुनी टमाटर की कहानी पर। तो आज बस इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।